दिल्ली में कोईले की कमी के कारण बिजली संकट के आशंक को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल ने प्रियम नरेंदर मोधी को पत्र लिखा है और केंदर सरकार से राजधानी में विजलिया पूर्थी करने वाले सन्यंत्रों को कोईला और गैस उप्रब्द कराने का अनुरोग किया है मुखे मंत्री ने टूइट कर कहा है कि दिल्ली को विजली संकट का सामना करना पढ़ सकता है मैं व्यक्तिगत रूप से इस्थती पर कड़ी नजर रख रहा हूँ हम इससे बचने की पूरी कोशिश कर रहे हैं इस बीच मैंने माननीय प्रधान मंत्री को एक पत्र लिख कर उनके व्यक्तिगत तौर परहस्ट शेप करने की मांग की है सियम केजरिवाल ने अपनी इस चिठी में प्रधान मंत्री कार रहाले से मामले में दखल देने की गुजारिश की है और दिल्ली को बिजली की आप पूर्ति करने वाले बिजली सनियंत्रों को पर्याप्त कोईला और गयस देने की मांग भी की है इसके साथ ही तीन मांग रखी है पहला दूसरी पावर प्लांट से कोईला दादरी और जज़र पावर प्लांट भेजा जाए दूसरा दिल्ली के गैस आधारित पावर प्लांट को पर्याप्त गैस दी जाए तीसरा एलेक्ट्रिसिटी एक्स्चेंज में मुनाफख खोरी ना हो इसके लिए प्रती यूनिट बिजली बेचने का अधित्तम रेट तै किया जाए दरशल सनिवार को ही टाटा पावर दिल्ली डिस्टिब्यूशन लिमिटेट के सीओ गडेश च्रीनिवाशन ने कहा है कि आने वाले दिनों में दिल्ली में रुक रुक कर लोड शेडिंग हो सकती है टाटा पावर ने एक बयान में कहा है कि कोईला अधारित बिजली पावर प्लांट के पास कोईले का सिर्फ एक से दो दिन का स्टॉक ही बचा है नियमों के मताबिक ये कम से कम 20 दिन का होना चाहिए उन्होंने कहा है कि दिल्ली में रोटेशनल लोड शेडिंग हो सकती है उसर बिजली संकट पर दिल्ली सरकार के उर्जा मंत्री सतेंदर जैन ने सभी बिजली कंपनियों के साथ बैठक की राजधानी में बिजली आपूर्थी करने वाली तीनों बिजली कंपनियों बिजली संकट कितना बड़ा है और इसे कैसे टाला जा सकता है वैसे तो कोईले की कमी की वज़ह से देश भर में ये संकट मंडरा रहा है लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली में कोईले की आपूर्थी का संकट इसलिए गहराता जा रहा है क्योंकि दिल्ली में 64 नॉन पिठेड पावर प्लांट में चार दिन से भी कम का स्टॉक बचा है केंद्री विद्यूत पाधिकरन की नवीनतम रिपोर्ट से ये भी पता चला है कि 25 ऐसे बिजली सनियंत्रों के पास 3 अक्टूबर को ही 7 दिन से भी कम समय का स्टॉक बचा था नवद टाइम्स के लिए संगिता सिंग की रिपोर्ट दिल्ली